नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो जैसा कि आप सभी को पता है, अभी जो आपकी क्लासेस चल रही है वो Rajasthan High Court Group D exam 2020 के लिए अभी क्लासेस वो कंटिन्यू चल रही है। बात करें आज की क्लास के बारे में, तो आज आपकी जो क्लास है वो Rajasthan High Court Group D exam 2020 के लिए आपकी राजस्थान जीके की क्लास है। आज आपका एक ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट है और इस प्रैक्टिस सेट में हम जो आपका सिलेबस है और एग्जाम पैटर्न है Rajasthan High Court Group D का, उसी के अकॉर्डिंग आपको ये क्वेश्चन प्रोवाइड करे जाते हैं। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम 20 क्वेश्चन करेंगे और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार-बार प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो अगर आप रोज़ाना क्लासेस ज्वाइन कर रहे हैं तो आप सभी को पता चल रहा होगी आप तैयारी वो किस लेवल की चल रही है, आपको कौन से टॉपिक पे और कौन से सब्जेक्ट पे ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। आपको इसी तरह से अपनी तैयारी को क्या है आगे जारी रखना है। एग्जाम डेट अभी कभी भी आ सकती है और जब भी आएगी आपको बता दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस मॉडल पेपर को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को गुड मॉर्निंग, राम राम। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पहला क्वेश्चन क्या आपका, आपको बताना है कि डिंगल भाषा का हीरो हेरोन्स किसे कहते हैं। बताइए डिंगल भाषा का हेरोन्स किसे कहते हैं। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चारों ऑप्शन में से। तो डिंगल भाषा का हेरोन्स है वो कहा जाता है पृथ्वीराज राठौड़ को। ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका बी, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि निम्न में से अरावली पर्वत की स्थिति है। बताइए अरावली पर्वत की स्थिति बतानी है आपको कौन सी है। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, जल्दी जल्दी बताइए क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चारों ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा आपका सही जवाब दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व तक। ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका बी, बिल्कुल सही जवाब। अगर आपने ऑप्शन नंबर बी किया है तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। उजली तीज किस जिले में मनाई जाती है? बताइए उजली तीज है वो किस जिले में मनाई जाती है, आपको ये बताना है। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आ जाएगा इसमें। बताइए उजली तीज है वो किस जिले में मनाई जाती है। चार ऑप्शन में से आपको जो भी सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। क्या आएगा इसमें? बूंदी जिले में मनाई जाती है। ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका सी। अगर आपने ऑप्शन नंबर सी किया है तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। थाली नृत्य का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? बताइए थाली नृत्य का संबंध है वो किस वाद्य यंत्र से, आपको ये बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आएगा इसमें।
क्या आएगा चार ऑप्शन में से? थाली नृत्य का संबंध पूछा आपसे, तो थाली नृत्य का जो संबंध है वो है रावण हत्ता। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब। अगर आपने ऑप्शन नंबर डी चुना है तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। राजस्थान की मरुभाषा कहलाती है, बताइए राजस्थान की मरुभाषा कौन सी बोली वो कहलाती है? चारों ऑप्शन आपको दिए, सही जवाब बताना आपको। आज जो आपका एक प्रैक्टिस सेट है इसमें आपके 19 में से कम नंबर नहीं आने चाहिए, 19 प्लस नंबर आने चाहिए। 20 में से एक नंबर है वो आपका कट सकता है इधर उधर, बाकी बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन है। इस लेवल का आपका पेपर आएगा। तो सही जवाब क्या आएगा आपका इसमें? तो इसमें आएगा आपका मारवाड़ी, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। क्या आएगा? राजस्थान की मरु भाषा कहलाती है, वो आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। जोरावा लोकगीत कहाँ का प्रसिद्ध है बताइए। जोरावा लोकगीत कहाँ का प्रसिद्ध है बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपका। क्या आएगा इसमें? जोरावा लोकगीत कहाँ का प्रसिद्ध है ये बताना था आपको। चारों ऑप्शन में से आपका जो सही जवाब होगा वो आएगा आपका जैसलमेर, ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका बी। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी किया है तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ सकते हैं नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि गोगा जी के थान किस वृक्ष के नीचे होते हैं, बताइए। राजस्थान के लोक देवता है गोगा जी, उनके थान बताने आपको किस वृक्ष के नीचे होते हैं। बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गोगा जी के मुख्यमंत्री कहाँ कहाँ पे है, तो तीन है ध्यान रखना। पहला है गोगा मेड़ी जो हनुमानगढ़ जिले में है, दूसरा है ददरेवा जो कि चूरू डिस्ट्रिक्ट में है, तीसरा है गोगा जी की ओल्डी सांचौर जालोर में। तो तीन है ध्यान रखना, इन तीनों को आपको अच्छी तरह से अपने माइंड में सेट कर लेना है। इन तीनों में से आपके क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। तो गोगा जी के थान है वो खेजड़ी वृक्ष के नीचे होते हैं, ध्यान रखना। आपने देखा होगा जब भी हम गोगा जी की पूजा करते हैं तो घर की दीवार पे जो हमारे गारे से क्या बनाते हैं, ऐसे खेजड़ी का चिन्ह बनाते हैं और उसकी पूजा भी की जाती है। तो ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि कौन सा मेला वर्ष में दो बार आयोजित होता है, बताइए। कौन सा ऐसा मेला है जो वर्ष में दो बार आयोजित होता है? चारों ऑप्शन में से आपको बताना है क्या आएगा, क्या आ जाएगा चारों ऑप्शन में से। ऐसा कौन सा मेला है जो वर्ष में दो बार आयोजित होता है?
तो कौन सा आ जाएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका जीर्ण माता। ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका बी, बिल्कुल सही जवाब। अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। लांगदार क्या है बताइए। लांगदार क्या है? चारों ऑप्शन में से आपको ये बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए कि लांगदार क्या है। क्या आएगा चार ऑप्शन में से? लांगदार किसको बोलते हैं? तो चार ऑप्शन में से अगर बात करें सही जवाब की तो लांगदार है वो धोती पहनने का ढंग है, धोती पहनने का ढंग है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। राजस्थान की मरु कोकिला के नाम से किसको जाना जाता है बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, राजस्थान की मरु कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है आपको ये बताना है। क्या आएगा चारों ऑप्शन में से? तो राजस्थान की जो मरु कोकिला है वो आएगा इसमें ऑप्शन नंबर डी, अल्लाह है जिलाई बाई। ऑप्शन नंबर डी अगर आपने किया है तो आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। किस नदी के प्रवाह क्षेत्र को राजस्थान में छप्पन का मैदान कहते हैं बताइए। किस नदी के प्रवाह क्षेत्र को राजस्थान में छप्पन का मैदान कहा जाता है? चारों ऑप्शन में से आपको ये बताना है। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए सही जवाब बताइए क्या आ जाएगा इसमें। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा कि किस नदी के प्रवाह क्षेत्र को राजस्थान में छप्पन का मैदान कहा जाता है। Most important question, option number आ जाएगा आपका सी, माही नदी। ऑप्शन नंबर सी अगर आपने किया है तो आप अपना एक नंबर जोड़कर आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्या आपका, होली का त्यौहार किस माह में मनाया जाता है बताइए। होली का त्यौहार है वो किस माह में मनाया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपसे। क्या आएगा? होली का त्यौहार आएगा वो आएगा आपका फाल्गुन में। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना कि तेजाजी का मेला आयोजित किया जाता है, कब किया जाता है बताइए। तेजाजी का मेला कब आयोजित किया जाता है आपको ये बताना है। चार ऑप्शन में से क्या आएगा? चारों ऑप्शन में से अगर सही बात करें सही जवाब की तो जो तेजाजी का मेला है वो नागौर में आयोजित किया जाता है। और नागौर में कौन सी जगह है? Parbatsar, Parbatsar Nagaur. Option number B आ जाएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। हाड़ौती अंचल में विधवा महिला द्वारा ओढ़ी जाने वाली ओढ़नी क्या कहलाती है बताइए। जो हाड़ौती अंचल है उसमें विधवा महिलाओं द्वारा ओढ़ी जाने वाली ओढ़नी का नाम बताना आपको क्या कहलाती है। चार ऑप्शन में से सही जवाब बताइए क्या आएगा इसमें, क्या आ जाएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा चीड़ का पोमचा, ऑप्शन नंबर सी अगर आपने किया है तो आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना कि राजस्थानी भाषा का उत्पत्ति काल है बताइए। राजस्थानी भाषा का उत्पत्ति काल किस काल में मानी जाती है बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आएगा?
क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो राजस्थानी भाषा का जो उत्पत्ति काल है वो बारहवीं शताब्दी माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि केला देवी के मेले में किया जाने वाला लोक नृत्य है कौन सा, बताइए। केला देवी के मेले में किया जाने वाला लोक नृत्य आपको बताना है कि कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से। क्या आएगा चार ऑप्शन में से बताइए। केला देवी के मेले में जो किया जाने वाला लोक नृत्य है वो आएगा लांगुरिया। क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। ये लांगुरिया गीत पे ही किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। भील स्त्री पुरुष मिलकर कौन सा लोकगीत गाते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भील स्त्री पुरुष मिलकर कौन सा लोकगीत गाते हैं, बताइए चार ऑप्शन में से। क्या आएगा चार ऑप्शन में से? इसका एक क्वेश्चन जरूर बनेगा आपका, ऑप्शन नंबर डी आएगा, हम सीडो आएगा। क्या आएगा? हम सीडो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि चारण जाति किस देवता में अपनी कुल देवी मानती है, बताइए। चारण जाति को किस लोक देवी को अपनी कुल देवी मानती है, आपको ये बताना है चार ऑप्शन में से। क्या आएगा? चारण जाति की कुल देवी बताना आपको, तो किसको मानते हैं? करणी माता को। ऑप्शन नंबर आएगा आपका सी आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि आंख मिच्चा अंधेरो होए राजस्थानी कहावत का अर्थ बताना है आपको। आंख मिच्चा अंधेरो होए राजस्थानी कहावत का अर्थ बताइए चार ऑप्शन में से क्या आएगा? क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा ध्यान न देने पर एहसास का न होना। ऑप्शन नंबर सी आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। ज्ञान समुद्र के रचनाकार का आपको नाम बताना है, बताइए। ज्ञान समुद्र के रचनाकार का आपको नाम बताना है चार ऑप्शन में से क्या आएगा? कौन से कवि है जिन्होंने ज्ञान समुद्र नामक रचना की है? किसने की है? सुंदरदास जी ने। ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। तो ये तो था आपका आज का हिंदी व्याक सॉरी राजस्थान जीके का ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट। अब आपको बताना है कि इन बीस में से आपके कितने नंबर आए, आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपको इधर एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नई वीडियो डाल जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या है वो क्लास ज्वाइन कर सको। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।